जय हिंद दोस्तों, BYJUs के गवर्नमेंट एग्जाम प्रिपरेशन के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज के daily current affairs में हम लोग देखेंगे फरवरी 2020 के कुछ मुख्य विषय जो आपके एग्जाम के लिए बहुत अधिक इंपॉर्टेंट हैं। तो पहला विषय हम देखने वाले हैं international conference on climate change. ये international conference on climate change से पहले हम लोग समझते हैं क्लाइमेट चेंज के बारे में क्या होता है। तो पृथ्वी पर तापमान में होने वाले जो बदलाव हैं उन्हीं को मिलाकर हम लोग क्लाइमेट चेंज यानी जलवायु परिवर्तन कहते हैं। यह जलवायु परिवर्तन हमारे जीवन पर प्रत्यक्ष रूप से प्रभाव डालता है, इसीलिए इसके प्रभावों पर चर्चा करना और उसके प्रभावों को रोकना यह बहुत अधिक महत्वपूर्ण हो जाता है हमारे जीवन के लिए। इसीलिए क्लाइमेट चेंज पर समय समय पर बहुत सारे कॉन्फ्रेंस होते रहते हैं और 2020 में भी ये कॉन्फ्रेंस हुआ। अब ये 2020 में कॉन्फ्रेंस पर हमारे एग्जाम के लिए कुछ पॉइंट इंपॉर्टेंट है जिनको मैं आपको यहां बता रहा हूं। सबसे पहली बात कि क्लाइमेट चेंज पर एक कॉन्फ्रेंस किसने करवाया था, तो ध्यान रखिए भारत का ही एक संस्थान है जिसका नाम है Aryabhatta Institute of Observational Science. ठीक है, इसी संस्थान ने ये क्लाइमेट इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस करवाया था। इसका हेडक्वार्टर नैनीताल में है, तो नैनीताल में ही ये कॉन्फ्रेंस हुआ था। तो आपको ध्यान रखनी है दो बातें, international conference on climate change कहां हुआ था, नैनीताल, और किसने कराया, तो Aryabhatta Institute of Observational Sciences. ठीक है, तो ध्यान रखिए सबसे पहली बात कि ऑनलाइन सम्मेलन था, क्योंकि इस समय कोविड चल रहा है तो हम लोग मिल नहीं पा रहे हैं, कोई मीटिंग नहीं हो पा रही है, तो ऑनलाइन ही सम्मेलन था, ध्यान रखिएगा। एक बात दूसरी ध्यान रखिएगा कि इस संस्थान के साथ साथ इस कॉन्फ्रेंस में एक और संस्थान जुड़ा हुआ था जिसका नाम है हेमवती नंदन बहुगुणा गढ़वाल यूनिवर्सिटी। तो इस यूनिवर्सिटी के साथ मिलकर ही ये क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस कराई गई थी। दो लोग इसमें ध्यान रखने हैं आपको। अब अगर बात करें कि इस कॉन्फ्रेंस में हमने किया क्या है, तो जैसा कि मैंने बताया कि क्लाइमेट चेंज पर ही चर्चा करनी थी इसमें। अब इसमें चर्चा का मुख्य विषय हिमालयन क्षेत्र था, ये बात आपको ध्यान में करनी है। ठीक है, मुख्यतः हिमालय क्षेत्रों में क्लाइमेट चेंज से क्या परिवर्तन हो रहे हैं या जलवायु परिवर्तन के वहां क्या प्रभाव हो रहे हैं, जलवायु परिवर्तन कारण जो वहां पे जल स्रोत हैं यानी जो ग्लेशियर्स हैं उन पर क्या प्रभाव हो रहे हैं, या जो वहां की वायु गुणवत्ता है उन पर क्या प्रभाव हो रहे हैं, इन्हीं सब विषयों पर यहां पर चर्चा हुई। देखिए यहां पर एक शब्द आया है एरोसोल एयर क्वालिटी। ये क्या होता है एक बार समझते हैं। एरोसोल का अगर हम मतलब समझें तो एरोसोल का सामान्य अर्थ होता है वायुमंडल में फैले हुए धूल के कण, यानी जो डस्ट पार्टिकल वायुमंडल में एटमॉस्फेयर में फैले हुए हैं उन्हीं सबको मिलाकर हम लोग बोलते हैं एरोसोल। अब जाहिर सी बात है कि इन धूल के कणों के द्वारा जो हमारी वायुमंडल है उसकी वायु की गुणवत्ता में कुछ ना कुछ कमी आ रही होगी, कुछ ना कुछ वो प्रदूषित हो रहा होगा। तो हिमालयी क्षेत्रों में एरोसोल के कारण वायु गुणवत्ता में क्या परिवर्तन आया है, उससे जल स्रोतों पर या वहां और भी क्या क्या प्रभाव हो रहे हैं, इन विषयों पर हमने इस कॉन्फ्रेंस में चर्चा की।
अगर हम देखें कि जलवायु परिवर्तन क्या होता है, जलवायु परिवर्तन से क्या क्या चीजें बिगड़ती हैं, बनती हैं, तो देखिए एक बात तो साफ है कि जलवायु परिवर्तन के दो मुख्य कारण हैं, वो हैं औद्योगिकरण और शहरीकरण। बहुत सारे उद्योग लग गए हैं अपने इस देश में और भी कई देशों में, तो अपने जो उद्योग हैं उनके निकलने वाले जो प्रदूषित वायु है, जो प्रदूषित जल है, उसकी वजह से भी पृथ्वी पर बहुत अधिक प्रभाव पड़ता है। या जो शहरीकरण तेजी से हो रहा है उसकी वजह से भी देखिए आप ग्रीनरी यानी जो पेड़ पौधे हैं वो कटते जा रहे हैं, खत्म होते जा रहे हैं। तो इस वजह से पूरी पृथ्वी पर जो एक एटमॉस्फेरिक चेंज हुआ है यानी एक जलवायु का परिवर्तन जो हुआ है वो मेन रहा है। तो इस चर्चा में, इस सम्मेलन में हमने इन्हीं बातों पर चर्चा करी है कि शहरीकरण और औद्योगिकरण के क्या क्या प्रभाव मानव स्वास्थ्य पर या वायु गुणवत्ता पर या फिर हिमालय की जलवायु पर पड़ रहे हैं। देखिए आर्यभट्ट संस्थान जिसने ये कॉन्फ्रेंस कराई है, ये भारत में एक पुरानी संस्था है, ठीक है। इस पुरानी संस्था ने काफी काम किया है जलवायु परिवर्तन के प्रभावों पर चर्चा करने के लिए और उसको समझने के लिए। तो इन्होंने पहले से ही अपना नैनीताल में एक मनोरा पीक नामक एक जगह है जहां पर एक मॉडर्न टूल्स के साथ यानी आधुनिक यंत्रों के साथ एक सिस्टम यहाँ पे इन्होंने डेवलप किया है, सिस्टम यहाँ पे इन्होंने रखा है जो हिमालय क्षेत्रों में ये एरोसॉल्स की यानी धूल के कणों की जांच करता है। इस धूल के कणों से क्या क्या प्रभाव पड़ रहे हैं, क्या क्या उसके रासायनिक और भौतिक और प्रकाशिक लक्षण हैं, इन सब की वो इंसिटू जांच करने के लिए वहां पर उन्होंने संयंत्र को लगाया हुआ है पहले से, ठीक है ना। तो 3-4 क्वेश्चन आपको ध्यान में करने हैं कि international conference on climate change किसने कराया, तो आर्यभट्ट संस्थान ने। किसके साथ मिलकर कराया, तो हेमवती नंदन संस्थान के साथ मिलकर कराया। अगर पूछता है कहां हुआ, तो यह हुआ था नैनीताल में, यह भी आपको ध्यान में रखना है। आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। देखिए इंडिया उज्बेकिस्तान दो देशों के नाम यहाँ पे आए हैं और उनके बीच में जो नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी मीटिंग हुई थी उसके बारे में ये पॉइंट है, तो बहुत इंपॉर्टेंट अपने आप में हो जाता है। उज्बेकिस्तान भारत के लिहाज से बहुत महत्वपूर्ण देश है क्योंकि उज्बेकिस्तान अपना एशिया का दूसरा वो देश है जो भारत को यूरेनियम की सप्लाई करता है। कजाकिस्तान से हम लोग लेते हैं यूरेनियम, इसके अलावा हम लोग उज्बेकिस्तान से भी यूरेनियम लेते हैं, तो ये बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है भारत के परिप्रेक्ष्य में, भारत के संबंध में। तो ये आपको ध्यान में करनी है बातें। अब उज्बेकिस्तान के साथ हमने क्या किया है, उज्बेकिस्तान के साथ हमने कोऑर्डिनेशन मीटिंग की है। अब ये कोऑर्डिनेशन मीटिंग जो है इसमें क्या हुआ हम पढ़ेंगे। सबसे पहली बात कि ये कोऑर्डिनेशन मीटिंग कब हुई थी, तो 24 अगस्त 2020 को ये हुई थी। ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरी बात, इस मीटिंग में कौन-कौन रहने वाला है, तो इस मीटिंग में उज्बेकिस्तान के जो उप प्रधानमंत्री हैं वो रहने वाले हैं और साथ में भारत के विदेश राज्य मंत्री जो हैं वो रहने वाले हैं, ठीक है। इन दोनों के बीच में ये मीटिंग रहने वाली है। अब इस मीटिंग में चर्चा जो होगी वो तो नॉर्मल सी बात है, सामान्य सी बात है कि उज्बेकिस्तान और भारत के बीच में किस प्रकार निवेश बढ़ाया जाए, किन क्षेत्रों में बढ़ाया जाए, किस प्रकार भारत और उज्बेकिस्तान के बीच में व्यापार संबंध मजबूत हो, इन्हीं सब चीजों पर चर्चा करने के लिए मीटिंग बुलाई गई है।
हालांकि भारत और उज्बेकिस्तान दोनों ही एक दूसरे के लिए महत्वपूर्ण है, लेकिन अगर भारत की दृष्टि से देखा जाए तो उज्बेकिस्तान महत्वपूर्ण देशों की श्रेणी में आता है। सबसे पहली बात अगर हम देखें तो भारत और उज्बेकिस्तान के बीच में अभी भी 300 मिलियन डॉलर का लगभग प्रतिवर्ष व्यापार होता है, जो कि एक बहुत बड़ी राशि है दोनों ही देशों के लिए। हालांकि भारत इसमें से आयात अधिक करता है यूरेनियम का, लेकिन फिर भी दोनों देशों के में 300 मिलियन डॉलर का व्यापार होता है, तो ये दोनों अपने आप में एक महत्वपूर्ण विषय बन जाता है दोनों ही देशों के लिए। और इसी बात को ध्यान में करते हुए 2006 में ही दोनों ही देशों ने एक सूचना प्रौद्योगिकी केंद्र भी बनाया था, जिससे दोनों ही देश आपस में सूचनाओं का आदान प्रदान कर सकें। हालांकि फिर इसे 2014 में अपग्रेड भी किया गया ताकि और अच्छे लेवल पर और अच्छे स्तर पर हम लोग सूचनाओं का आदान प्रदान करके एक दूसरे के लिए सहायक बन सकें। उज्बेकिस्तान से संबंधों को सुधारने के लिए अभी हाल ही में 2019 में भारत ने उज्बेकिस्तान के साथ एक युद्धाभ्यास भी किया, जिसको हमने दस्तलीक नाम दिया। तो ये ध्यान रखिएगा, अपने एग्जाम में पेपर में पूछ सकता है कि भारत और उज्बेकिस्तान के बीच में हाल ही में कौन सा युद्धाभ्यास हुआ या पहला युद्धाभ्यास कौन हुआ, तो आपको ध्यान रखना है नाम था उसका दस्तलीक। अगर मैंने आपको बताया कि पहले ही बताया कि कजाकिस्तान के बाद दूसरा जो देश है वो उज्बेकिस्तान है, जहां से भारत यूरेनियम की आपूर्ति करता है। अब एक बात इसमें बहुत महत्वपूर्ण यह भी है कि उज्बेकिस्तान विश्व में यूरेनियम निर्यात करने वाला 7वां सबसे बड़ा देश है, इसलिए भी उज्बेकिस्तान हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। तो ये भी बात आपको ध्यान में करनी है। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से तीन बातें ध्यान रखनी है कि ज्वाइंट कोऑर्डिनेशन कमेटी मीटिंग कहां हुई थी, तो 24 अगस्त 2020 को ये हुई थी। किनके बीच में हुई थी? भारत और उज्बेकिस्तान के बीच में हुई थी। अगर पूछेगा कौन कौन इसमें शामिल रहा था, तो भारत के साथ अगर देखें तो भारत के विदेश राज्य मंत्री रहे थे, और अगर उज्बेकिस्तान की बात करें तो वहां से उप प्रधानमंत्री इसमें शामिल रहे थे। ये आपको ध्यान में करना है। दूसरा, उज्बेकिस्तान का नाम आया है तो देखिए हमारे एग्जाम में कई बार मुद्रा और राजधानियां पूछ लेता है, तो सभी की याद करने का सही तरीका ये कि न्यूज के साथ ही हम लोग उसकी राजधानी और मुद्रा याद करते चले आए। तो उज्बेकिस्तान की मुद्रा याद कर लीजिए, उज्बेक सोम है उसका नाम, और राजधानी की बात करेंगे तो ताशकंद उसका नाम है, ये आप लोग ध्यान में कर लीजिए अपने। अगली न्यूज की तरफ बढ़ते हैं। अगली न्यूज भी बहुत महत्वपूर्ण है एग्जाम के दृष्टि से, माई IAF application. अब ये IAF के नाम से आपको कुछ कुछ ध्यान में आ रहा होगा, इंडियन एयरफोर्स, जी हाँ ठीक है। तो ये एप्लीकेशन जो है ये इंडियन एयरफोर्स ने ही बनाई है, इंडियन एयरफोर्स ने ही लॉन्च की है। तो इंडियन एयरफोर्स के जो एयर चीफ मार्शल हैं अपने राकेश कुमार सिंह भदौरिया, उन्होंने ये एप्लीकेशन को लॉन्च किया है। अब दो क्वेश्चन यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट हैं, एक तो लॉन्च किसने किया है, तो भारतीय एयरफोर्स यानी भारतीय वायुसेना ने। दूसरा, इस एप्लीकेशन को बनाने वाला कौन है, तो इसको बनाया है CDAC, है ना, इसका नाम है CDAC, ठीक है। ये शॉर्ट फॉर्म भी ध्यान रखिए, पूछ सकता है आपसे शॉर्ट फॉर्म के बारे में भी। तो इसको बनाने वाला है CDAC, हालांकि इसकी फुल फॉर्म होती है centre for development of advance computing, ठीक है।
तो ये भी भारत का ही एक संस्थान है, भारत की संस्था है जो भारत में कंप्यूटर के क्षेत्र से जुड़ी हुई नई नई तकनीकों का विकास करता है और नई नई तकनीकों के बारे में काम करता है। तो इसी सेंटर ने इस एप्लीकेशन को बनाया है और फिर भारतीय वायुसेना के एयर चीफ मार्शल ने इसको लॉन्च किया। अब ये एप्लीकेशन क्या करेगी? तो एक बहुत सिंपल सा काम ये करने वाली है कि जो भी एस्पिरेंट ऐसे हैं, जो भी ऐसे लोग हैं जो भारतीय वायुसेना से जुड़ना चाहते हैं, तो उन सभी लोगों को भारतीय वायुसेना के बारे में संबंधित जानकारियां देना, यानी भारतीय वायुसेना में कौन कौन सी पोस्ट रहती हैं, कौन कौन से पे स्केल रहते हैं, या किस प्रकार की वहां पे ड्यूटी रहती है, किस प्रकार आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, इस प्रकार की सारी जो जानकारियां हैं ये एप्लीकेशन सभी एस्पिरेंट्स को प्रोवाइड कराएगी, ठीक है ना। तो अगर हम एप्लीकेशन के बारे में और देखें तो इस एप्लीकेशन में केवल जानकारियां नहीं है बल्कि वायुसेना के बारे में भी काफी कुछ इंफॉर्मेशन आपको यहां से मिलेगी। वायुसेना के बारे में भी काफी उसका इतिहास जो रहा है, या उसकी कुछ कहानियां रही हैं, या उसके कुछ घटनाएं रही हैं, कुछ उसके ऑपरेशंस रहे हैं, उनके बारे में भी आपको यहां से पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो ऐसी ये एप्लीकेशन है। अब मतलब इसका प्रयोग हम लोग चाहे तो एस्पिरेंट हैं तब भी कर सकते हैं, और अगर केवल वायुसेना के बारे में कुछ अपडेट हासिल करनी है आपको, कुछ नई नई चीजें आपको पता करनी है, तो भी आप इस एप्लीकेशन का इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए, एक बात आपको ध्यान रखनी पड़ेगी, करंट अफेयर के साथ जो करंट अफेयर का स्टैटिक जीके है उसको जरूर प्रिपेयर करते रहिए, क्योंकि स्टैटिक जीके का पोर्शन ही एग्जाम में अब बढ़ रहा है, उससे भी क्वेश्चन बन रहे हैं। तो एडवांस आपको अगर रहना है तो आपको सारा का सारा स्टैटिक जीके भी प्रिपेयर करना पड़ेगा। अब जैसे यहां इस न्यूज में सीडेक का नाम एक आया, ठीक है, तो सीडेक के बारे में आपको तीन बातें ध्यान में करनी है, जरूर करनी है, जो आपके एग्जाम में बन सकती हैं। हो सकता है ये पूरी न्यूज के बारे में आपसे क्वेश्चन ना पूछे, केवल सीडेक के बारे में क्वेश्चन पूछ ले, तो आपको पता होना चाहिए। एक तो उसकी फुल फॉर्म ध्यान में करिए, सबसे पहले फुल फॉर्म आपको ध्यान में है centre for development of advance computing, ठीक है ना, ये इसकी फुल फॉर्म है। आपसे सीधे फुल फॉर्म पूछ सकता है या फुल फॉर्म में से कोई एक वर्ड पूछ सकता है, तो आपको ऐसा ध्यान में करना है। अब अगर पूछे कि कब बना था, तो 1988 में इसको बनाया गया था और भारत सरकार का एक मंत्रालय है, इलेक्ट्रॉनिक्स एवं सूचना मंत्रालय, सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय, इसके अधीन ही इसको बनाया गया था, इसके अधीन ही रहकर ये कार्य करता है, यानी सारी रिपोर्टिंग इस मंत्रालय को करता है। इसका मुख्य बात पुणे इसका मुख्यालय है, पुणे महाराष्ट्र में इसका मुख्यालय है, हेडक्वार्टर है। तो तीन बातें आपको ध्यान में करनी है। एक तो इसका कब बना था, ये 1988 में बना था, किसके अंतर्गत है, तो इलेक्ट्रॉनिक्स एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के अधीन काम करता है, और मुख्यालय कहाँ पे बच्चों इसका, पुणे में इसका मुख्यालय है। तो ये बातें आपको दो तीन ध्यान रखनी है, जिससे ये न्यूज पूरी हो जाएगी। अगली न्यूज की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला जो भी व्यक्तित्व इसमें फरवरी में इंपॉर्टेंट रहे हैं, मुख्य रहे हैं, उनके विषय में हम लोग जानेंगे। कैमरून व्हाइट का नाम अगस्त में बहुत न्यूज में रहा था, क्योंकि ये काफी फेमस प्लेयर भी हैं, ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर हैं, आप सभी को जानकारी होगी, क्रिकेट के पेशेवर खिलाड़ी हैं ये।
तो इन्होंने क्या किया था, अभी अगस्त में क्रिकेट के सभी प्रारूप जो भी होते हैं, चाहे वो टेस्ट हो, वनडे हो, T20 हो या फिर जो भी वो प्रारूप रहते हैं, उन सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा कर दी थी। इसीलिए कैमरून वाइट जो थे फेमस हो गए थे। तो आपसे दो क्वेश्चन पूछ सकता है कि या तो कैमरून वाइट किस देश से संबंधित हैं, तो ऑस्ट्रेलिया से संबंधित हैं, किस खेल से हैं संबंधित, तो क्रिकेट से संबंधित है, ये आपको ध्यान में करनी है। बहुत सारे मैचेस का रिकॉर्ड कैमरून वाइट के नाम पे है, बहुत सारे और भी रिकॉर्ड कैमरून वाइट के नाम पे हैं, बहुत फेमस खिलाड़ी हैं। ऑस्ट्रेलिया के तरफ से इन्होंने भारत के खिलाफ 2008 में जब ये आए थे तो 4 टेस्ट मैच खेले थे, 91 वनडे मैच और 47 T20 मैचों में भी इन्होंने अपना प्रदर्शन किया है और 7 मैचों में इन्होंने सीमित ओवरों में एक कैप्टन की तरह टीम का नेतृत्व भी किया है। अगर हम इनके आंकड़ों पर गौर करें तो कैमरून वाइट ने टेस्ट में 146, वनडे में 2072 और जो T20 है उसमें 984 रन बनाए हैं। प्रथम श्रेणी क्रिकेट में इन्होंने 10,000 से अधिक रन बना चुके हैं। तो ऐसे इनके रिकॉर्ड हैं। रिकॉर्ड के बारे में आप लोग पढ़ें, जरूर पढ़ें, बट इनका ध्यान रखेंगे ये कितने वनडे मैच खेले हैं, कितने T20 खेले हैं और कितने अंतर्राष्ट्रीय मैचों में कैप्टन की तरह रहे हैं, ये आपको ध्यान में करना है। अगर पूछेंगे किस देश का नाम है तो ऑस्ट्रेलिया, और अगर खेल का नाम पूछेंगे तो क्रिकेट आपको पता ही है। देखिए कैमरून वाइट आईपीएल में भी खेल चुके हैं और आईपीएल की टीम आपको ध्यान रखनी है किस किस टीम के लिए खेलते हैं। तो देखिए एक तो रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु के लिए खेले हैं, उसके बाद सनराइजर हैदराबाद के लिए खेले हैं और उससे पहले डेक्कन चार्जर्स के लिए भी ये खेले हैं। तो ऐसे 3 टीमों के लिए आईपीएल में खेले हुए हैं। तो ये क्वेश्चन भी एक बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर आपसे पूछा जाए तो आपको ध्यान में करना है कैमरून वाइट 2007 और 12 के बीच में 3 टीमों के बीच में खेले हैं। 2013 में सनराइजर हैदराबाद के लिए और उससे पहले डेक्कन चार्जर्स और रॉयल चैलेंजर बैंगलोर के लिए खेलते थे। तो ऐसी कुछ बातें आपको इनके बारे में ध्यान में रखनी है। आगे बढ़ते हैं तो अगला एक न्यूज बहुत इंपॉर्टेंट आपके सामने आने वाली है और वो है आईसीआईसीआई और भारती एक्सा से संबंधित। देखिए ये वित्त विभाग से है, यानी वित्त क्षेत्र से एक न्यूज है, फाइनेंस की न्यूज है, बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है, पढ़ना है आपको। देखिए आईसीआईसीआई लुम्बार्ड और Bharti AXA non life insurance, ठीक है, अभी ये दोनों ही कंपनियों ने अपने अपने व्यवसायों को विलय करने की घोषणा करी है। यानी जो आईसीआईसीआई लुम्बार्ड जो जनरल इंश्योरेंस कंपनी है और जो Bharti AXA general insurance company है, दोनों ने ही अपने व्यवसायों को विलय करने की घोषणा कर दी है, ठीक है ना। देखिए इस विलय का रेट बहुत बड़ा है। अगर आप देखेंगे तो वार्षिक प्रीमियम जो बनेगा इसकी इकाई से वो 16,447 करोड़ रुपए का बनेगा। यानी जब ये दोनों मर्ज हो गई हैं तो मर्ज होने के बाद जो इन दोनों कंपनियों का मिला के प्रीमियम जो इनको मिलता है प्रतिवर्ष वो 16,487 करोड़ रुपए हो जाता है। और इसको मिलाकर अगर देखें तो भारत में इसकी हिस्सेदारी बाजार में जो है वो 8.7% हो जाती है। तो ये आपको एक ध्यान रखनी है बात कि दोनों का कुल मिला के प्रीमियम कितना है।
अगर हम देखें तो अगर इस समझौते के बाद देखें तो आईसीआईसीआई लोम्बार्ड जो है वो तीसरे सबसे बड़े गैर जीवन बीमाकर्ता के रूप में उभरेगा। अगर हम इससे पहले देखें तो न्यू इंडिया इंश्योरेंस और यूनाइटेड इंडिया इंश्योरेंस दो भारत की बड़ी कंपनियां हैं। इसके बाद तीसरी बड़ी कंपनी बन जाएगा आईसीआईसीआई लोम्बार्ड इस विलय के बाद। तो ये एक महत्वपूर्ण न्यूज है, आपको ध्यान रखनी है। दोनों कंपनियों का नाम आपको ध्यान रखना है, आईसीआईसीआई लोम्बार्ड और भारतीय एक्सा नॉन लाइफ इंश्योरेंस। अगर ये ध्यान रखेंगे तो आपको ये ध्यान रहेगा। अगर शेयरधारकों की बात करें उन पर क्या प्रभाव पड़ेगा इस विलय के बाद, तो देखिए इस योजना के अनुसार भारतीय एक्सा के जो शेयरधारक हैं वो भारतीय एक्सा को प्रत्येक 115 शेयरों के लिए आईसीआईसीआई लोम्बार्ड के 2 शेयर प्राप्त होंगे, है ना। इसका मतलब है कि अगर किसी शेयरधारक के पास भारतीय एक्सा के 115 शेयर हैं तो उसको 2 शेयर प्राप्त हो जाएंगे आईसीआईसीआई लोम्बार्ड के। ऐसा इसका एक आंकड़ा है, ये आपको ध्यान में रखना है। इस सौदे के रूप में जो डिमर्जेंट कंपनी है यानी भारतीय और एक्सा जो दो कंपनियां हैं उसके शेयरधारकों को प्रत्येक 10 रुपए की संयुक्त इकाई के इक्विटी शेयर आवंटित किए जाएंगे, ये भी आपको ध्यान में करना है, ठीक है। इसमें जहां भारतीय को 18.23 मिलियन शेयर प्राप्त होंगे, वहीं एक्सा को 17.52 मिलियन शेयर प्राप्त हो जाएंगे, ये आपको ध्यान रखना है। देखिए अगला जो पॉइंट है वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है इस न्यूज के लिए। अगर हम देखें कि वर्तमान में क्या है, तो वर्तमान में जो आईसीआईसीआई बैंक लिमिटेड है और उसकी जो आईसीआईसीआई लोम्बार्ड में हिस्सेदारी है वो है 51.89% और बाकी जनता की हिस्सेदारी है। लेकिन जब ये सौदा हो जाएगा तो उसके बाद जो आईसीआईसीआई बैंक लिमिटेड की हिस्सेदारी है वो घटकर रह जाएगी 48.11%। ये आपको बहुत जरूर ध्यान रखना है। आपसे एग्जाम में पूछ सकता है कि आईसीआईसीआई बैंक लिमिटेड की हिस्सेदारी आईसीआईसीआई लोम्बार्ड में सौदे के बाद कितनी रहेगी, तो उसका उत्तर होगा 48.11%। ये आपको ध्यान में रखना है। तो ऐसी ये पूरी न्यूज है जो आपको ध्यान रखनी है। यहां से कई क्वेश्चन आपके एग्जाम में बन सकते हैं। ये कुछ डिटेल्स हैं, जैसा कि मैंने पहले बताया आपको कि करंट अफेयर के साथ जितनी भी जीके है, जितनी भी स्टैटिक जीके है वो आपको ध्यान में करनी है। तो अगर हम देखें यहाँ पे तो भारतीय एक्सा सामान्य बीमा का मुख्यालय आपको याद कर लेना है, मुंबई महाराष्ट्र में है। ऐसे जो दूसरी कंपनी है भारतीय एक्सा जनरल इंश्योरेंस के जो एमडी और सीईओ हैं वो हैं संजीव श्रीनिवासन। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है ये, हो सकता है पूरी न्यूज आपसे ना पूछे और सीधे आपसे पूछ ले भारतीय एक्सा जनरल इंश्योरेंस के एमडी और सीईओ कौन है, संजीव श्रीनिवासन। तो ये भी एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ये आपको ध्यान में करना होगा। दूसरी कंपनी की बात करें तो आईसीआईसीआई लोम्बार्ड है, इसका मुख्यालय की बात करेंगे तो मुंबई महाराष्ट्र में इसका मुख्यालय है और इस समय जो उसके एमडी और सीईओ हैं तो वो हैं भार्गव दास गुप्ता। ये चार क्वेश्चन और भी आप याद करेंगे स्टैटिक जीके के। देखिए स्टैटिक जीके एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय हो जाता है करंट अफेयर की दृष्टि से। केवल करंट अफेयर प्रिपेयर करेंगे तो कहीं ना कहीं चूकेंगे, इसीलिए करंट अफेयर के साथ जुड़ा हुआ जो स्टैटिक जीके है उसको जरूर प्रिपेयर करें साथ में।
आगे बढ़ते हैं। देखिए एक महत्वपूर्ण पुस्तक के बारे में आज चर्चा हम करने वाले हैं। पुस्तक का नाम है गैस्ट्रिक कैंसर, जेस्ट्रिक या गैस्ट्रिक जो भी आप बोलना चाहें इसको बोल सकते हैं। गैस्ट्रिक कैंसर ये बुक देखिए दो बातें इसमें याद करनी है आपको, बहुत जरूरी है, वो दोनों बातें आपको ध्यान में करनी है। देखिए सबसे पहली बात तो ये है कि इसको लॉन्च करने वाले जो हैं वो हैं जितेंद्र सिंह, ठीक है, और पुस्तक का जो संपादन किया है यानी जो उसके लेखक हैं वो हैं अशोक के वैद्य, ठीक है। डॉक्टर अशोक के वैद्य एक बहुत प्रसिद्ध चिकित्सक भी हैं और चिकित्सा में उत्कृष्ट कार्य के लिए उनको 2009 में पद्मश्री पुरस्कार भी मिल चुका है। तो उन्होंने ये पुस्तक लिखी है, नाम से क्लियर है गैस्ट्रिक कैंसर के बारे में पुस्तक है, तो उसके बारे में सारी चीजें इसमें बताई गई हैं। तो इसका संपादन किया है जितेंद्र सिंह ने, जितेंद्र सिंह जो केंद्रीय मंत्री हैं, और लिखने वाले हैं अशोक के वैद्य, ये आपको ध्यान में करना है। देखिए इसको जो लॉन्च किया गया था वो एक अभी ऑन्कोलॉजी पर एक वर्चुअल कॉन्फ्रेंस हुआ था 3 दिन का ऑन्कोलॉजी पर, तो उसी वर्चुअल सम्मेलन के दौरान इस पुस्तक को लॉन्च किया गया था। इसके पब्लिशर की बात अगर हम करें तो पब्लिशर हैं स्प्रिंगर हेल्थ केयर एजुकेशन द्वारा यह प्रकाशित किया गया है। देखिए 4 क्वेश्चन आपको यहां से मिल गए। एक तो सबसे पहले गैस्ट्रिक कैंसर पुस्तक किसने लिखी है, तो अशोक के वैद्य ने लिखी है। अगर पूछेगा इसको लॉन्च करने वाले कौन है, तो लॉन्च करने वाले हैं जितेंद्र सिंह। अगर पूछता है आपसे कि इसको पब्लिश किसने किया है, तो पब्लिश करने वाला जो है वो है स्प्रिंगर हेल्थ केयर एजुकेशन। ऐसे 3 क्वेश्चन ये बहुत इंपॉर्टेंट है इस बुक के बारे में, ये आपको ध्यान में करने हैं। आगे अगर हम बढ़ें तो दूसरी पुस्तक ये एक और पुस्तक है, देखिए वन अरेंज्ड मर्डर, है ना। चेतन भगत अपने भारत में काफी फेमस हैं, काफी प्रसिद्ध हैं पुस्तकों के मामले में, कि कई पुस्तकों पर मूवीज भी बन चुकी हैं हमने देखा। तो इन्हीं की नई पुस्तक का नाम है वन अरेंज्ड मर्डर, ठीक है, ये चेतन भगत ने लिखी है। अगर प्रकाशक की बात करें तो वेस्टलैंड पब्लिकेशन लिमिटेड द्वारा ये प्रकाशित की जाएगी, ठीक है। तो ये क्या है ना, ये पुस्तक जो है ये एक व्यवस्थित विवाह की पृष्ठभूमि में एक हत्या का रहस्य है। मतलब वही कि एक विवाह के बाद एक सस्पेंस थ्रिलर वाली एक बुक है जिसमें कोई मर्डर हो जाता है और वो मर्डर से ही पूरी कहानी रची गई होगी ये। तो ऐसी पूरी पात्रों से भरा पड़ा ये पूरा सस्पेंस वाली पुस्तक है। अगर हम देखें चेतन भगत के बारे में तो 9वां उपन्यास है उनका। इस वन अरेंज मैरिज को मिला दें तो 9वां उपन्यास ये हो जाएगा। इससे पहले उनकी जो पुस्तक आई थी वो the girl in room 105 आई थी, हमने पिछली क्लास में देखा था और पहले हमने देखा था। इसके अलावा ये बाकी सारी पुस्तकें हम पिछली क्लास में देख चुके हैं, white young India wants, making India awesome, है ना, इस तरह की पुस्तकें 5 पॉइंट समवन ये हम पहले हम लोग देख चुके हैं क्लास में। तो नई पुस्तक का नाम आपको ध्यान रखना है वन अरेंज्ड मर्डर, ये अपने चेतन भगत ने लिखी है। और अगर गैस्ट्रिक कैंसर की बात करेगा तो गैस्ट्रिक कैंसर लिखी है अपने अशोक के वैद्य ने, ये आपको ध्यान में रखना है। अगला अगर हम अवार्ड की बात करें तो एक वेबैक Wins 2020 global water award, इसके बारे में हमको पढ़ना है। देखिए ग्लोबल वाटर अवार्ड मिला है वेबैक को। अब ये वेबैक क्या है और ग्लोबल वाटर अवार्ड क्या है, इसको पढ़ते हैं। तो जल प्रौद्योगिकी प्रमुख हैं, उनका नाम है वटक वैब, है ना। इन्होंने चेन्नई के कोयम्बडू में अपने 45 million litre tertiary treatment reverse osmosis plant के लिए 2020 का ग्लोबल अवार्ड जीता है, ठीक है ना। यानी इन्होंने चेन्नई में कोयम्बडू एक जगह है, वहां पर एक वाटर ट्रीटमेंट प्लांट लगाया था जो रिवर्स ऑस्मोसिस पर आधारित था। रिवर्स ऑस्मोसिस एक विधि है, एक चीज है जिसके द्वारा पानी को साफ किया जाता है। तो उसी प्लांट के लिए इन्होंने 2020 का ग्लोबल वाटर अवार्ड ये जीता है। ये पुरस्कार अपना जो श्रेणी है अगर इसकी देखें तो वर्ष की अपशिष्ट जल परियोजना, यानी जो अपशिष्ट जल होता है उसको साफ करके उसका प्रयोग करने, इस कैटेगरी में इनको ये पुरस्कार मिला है। ये आपको ध्यान रखना है। दो चीज आपको ध्यान रखनी है, एक तो ग्लोबल वाटर अवार्ड किसको मिला, तो वैबैक को मिला है। अगर पूछेगा क्यों मिला है तो एक रिवर्स ऑस्मोसिस ट्रीटमेंट प्लांट इन्होंने लगाया था वाटर का चेन्नई कोयम्बडू में, वो आपको ध्यान में करना है, इन्हीं के ऊपर इसको मिला है। अगर हम देखें तो कोयम्बडू चेन्नई में टीटीआरओ संयंत्र जो लगा हुआ है ये भारत में सबसे बड़े तकनीकी रूप से उन्नत जल पुनः उपयोग संयंत्रों में से एक हैं। यानी ये ऐसे संयंत्र हैं जहां पानी को साफ करके, पानी को ट्रीट करके दोबारा उसका हम लोग प्रयोग कर सकते हैं। तो ऐसा सबसे बड़ा संयंत्र में से एक है चेन्नई का एक कोयम्बडू में लगा हुआ टीटीआरओ प्लांट। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, प्लांट बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। इस प्लांट को जो चेन्नई महानगर का जल आपूर्ति और सीवरेज बोर्ड है तो उसके द्वारा ही डिजाइन किया गया है। यानी इसमें दो लोग आ गए, एक तो वैबैग आ गया और दूसरा चेन्नई का जो महानगर जल आपूर्ति और सीवरेज बोर्ड है, इन दोनों ने मिलकर इसको निर्मित किया है, इसको डिजाइन किया है। आपके लिए एग्जाम के लिए मुख्यतः दो बातें ध्यान रखनी है कि ग्लोबल वाटर अवार्ड किसे मिला और क्यों मिला, तो ये दोनों बातें आपको ध्यान में करनी है। आगे अगर हम बढ़ें तो आगे देखिए, इस प्लांट में एक बात आपको ध्यान में करनी है। देखिए इसकी जो विधि है, जो इसका ये इसकी जो टेक्निक है, जो इसकी तकनीक है जिस पर काम करता है, वो एक बार देखिए। तो ये संयंत्र मल्टी स्टेट ट्रीटमेंट स्कीम का प्रयोग करता है, समझ रहे हैं। मल्टी स्टेट का मतलब कई लेयर्स में, कई स्तरों पर जाकर पानी को साफ किया जाता है, कई स्तरों पर उसे साफ किया जाता है, जिसमें रैपिड ग्रेविटी सैंड फिल्टर्स, या कुछ इसकी तकनीकों के नाम लिखे हुए हैं। रैपिड ग्रेविटी सैंड फिल्टर्स है, अल्ट्रा फिल्ट्रेशन है, रिवर्स ऑस्मोसिस है और ओजोनेशन शामिल है। ये चारों तरह की जो लेयर्स हैं, चारों तरह की जो टेक्निक है, उनका इस्तेमाल किया जाता है। और उसके बाद जितने भी पानी में जो कीटाणु शोधन है उसके लिए ओजोनेशन का प्रयोग करते हैं। तो ऐसा भारत में पहली बार हुआ है, ये भारत में पहली बार पुनः उपयोग की सुविधा देने वाला है। चेन्नई में कोयम्बडू में लगाया गया प्लांट। हो सकता है आपसे एग्जाम में पूछ ले कि भारत में पुनः उपयोग करने वाला पहला प्लांट कहां लगा है, तो वो भी आपको ध्यान रखना है, चेन्नई के कोयम्बडू में लगाया गया है। तो ये आपको ध्यान में करना है। जो अगर आंकड़ों की बात करेंगे तो 20% से अधिक उपचारित अपशिष्ट जल को हर साल 16 मिलियन से अधिक मीठे पानी के द्वारा मुक्त किया जाता है। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है। दो बातें बहुत इंपॉर्टेंट, ग्लोबल वाटर अवार्ड किसे मिला, क्यों मिला, और जो ट्रीटमेंट प्लांट है वो कहां लगा हुआ है, ये आपको ध्यान रखनी है। तीन बातें।
आगे हम लोग बढ़ते हैं। देखिए कुछ महत्वपूर्ण दिवस आपको ध्यान में रखने हैं हमेशा की तरह, जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो वो मैं आपको बताता हूं। हमने पिछली बार कुछ देखे थे, उसके बाद आगे के कुछ दिन हम लोग देखते हैं। तो देखिए वर्ल्ड ऑटिज्म डे, ये एक महत्वपूर्ण दिवस है जो कई बार एग्जाम में पिछले आ भी चुका है, पूछा जा चुका है और आगे भी इसके पूछने की काफी संभावनाएं हैं। ऑटिज्म एक बीमारी होती है, एक रोग होता है जो बच्चों में होता है, जिसके द्वारा वो पढ़ने लिखने बोलने आदि की समस्याओं से जूझते हैं, सही से पढ़ समझ नहीं पाते हैं और सही से उनका विकास नहीं हो पाता है। तो ऐसी ऑटिज्म रोग के प्रति जागरूकता हमारे समाज में फैले, उसके लिए हम लोग ये मनाते हैं 2 अप्रैल को। ध्यान रखना, 2 अप्रैल को हम लोग मनाते हैं वर्ल्ड ऑटिज्म अवेयरनेस डे। दूसरा अप्रैल 7 विश्व स्वास्थ्य दिवस, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है और आजकल जब कोरोना का काल चल रहा है तो उसमें तो बहुत ही इंपॉर्टेंट ये दिवस हो जाता है। इस दिन हम लोग यही सब चर्चा करते हैं या अपने स्वास्थ्य के प्रति सबको जागरूक करते हैं, किस प्रकार हमारी जीवन शैली हो कि हमारा जो शरीर रहे वो स्वस्थ रहे, किस प्रकार का हमारा खान पान रहना चाहिए, किस प्रकार जीवन शैली रहनी चाहिए, किस प्रकार हम लोग बीमारियों के प्रति सचेत रहें, ऐसा हम लोग जागरूकता करने के लिए ये विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाते हैं अप्रैल 7 को। तो दोनों याद हो गए, 2 अप्रैल को वर्ल्ड ऑटिज्म डे और वर्ल्ड ऑटिज्म अवेयरनेस डे और अप्रैल 7 को विश्व स्वास्थ्य दिवस। देखिए इसके अलावा अप्रैल 17 का ये बहुत महत्वपूर्ण दिवस है, विश्व हीमोफीलिया दिवस। ठीक है, हीमोफीलिया एक रोग है भारत में, रक्त से संबंधित रोग है, तो इसको आपको ध्यान में कर लेना है। रक्त का थक्का जमना बंद हो जाता है हीमोफीलिया मरीजों को, तो अप्रैल 17 को होता है विश्व हीमोफीलिया दिवस, ध्यान रखना है। ऐसे ही अप्रैल 18 को विश्व विरासत दिवस, ठीक है ना, विरासत मतलब हेरिटेज हम लोग समझ सकते हैं। तो जो भी पुरानी चीजें हैं, जो भी ऐतिहासिक चीजें हैं, उनके संरक्षण के लिए, उनके रखरखाव के लिए हम लोग जागरूक रहें, हम लोग प्रयास करें, तो ऐसा सब काम करने के लिए हम लोग अप्रैल 18 यानी 18 अप्रैल को विश्व विरासत दिवस मनाते हैं, ये ध्यान रखना है। अप्रैल 22 को ये अर्थ डे यानी पृथ्वी दिवस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है अपने आप में। अर्थ दिवस, पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल को मनाते हैं। जैसा कि मैंने बताया, हम सब जानते ही हैं कि अपनी पृथ्वी इस समय कई तरह की परेशानियों से जूझ रही है, कई तरह के पर्यावरण यहाँ पे मुद्दे हैं, कई तरह के जलवायु परिवर्तन संबंधित मुद्दे हैं और इस प्रकार कई सारे ऐसे मुद्दे हैं जो पृथ्वी को थोड़ा नुकसान पहुंचा रहे हैं। तो हम उनको कैसे बचाएं, हम उनसे होने वाले प्रभावों से पृथ्वी को कैसे बचाएं, इस पर जागरूकता के लिए हम लोग 22 अप्रैल को मनाते हैं पृथ्वी दिवस। इस तरह अप्रैल 24 को ये विश्व पंचायती दिवस है और इसी प्रकार अप्रैल 25 से विश्व मलेरिया दिवस। देखिए मलेरिया दिवस कई बार एग्जाम में पूछ चुका है, तो ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारे एग्जाम की दृष्टि से। विश्व मलेरिया दिवस कब होता है ध्यान रख लीजिए, 25 अप्रैल को विश्व मलेरिया दिवस होता है, ठीक है ना, ये ध्यान रखेंगे आप लोग। देखिए 25 अप्रैल की बात करें तो मलेरिया को हटाने के लिए मेरा इंडिया ऐसा करके एक प्रोजेक्ट हमारी सरकार ने चलाया था। तो मेरा इंडिया नामक प्रोजेक्ट भी 25 अप्रैल को ही शुरू किया गया था। वो 25 अप्रैल को इसीलिए शुरू किया गया था क्योंकि इस प्रोजेक्ट के द्वारा भी हमें मलेरिया को भारत से खत्म करना है, तो इसीलिए 25 अप्रैल को शुरू किया गया था। विश्व मलेरिया दिवस आपको ध्यान में करना है।
पंचायती दिवस मैंने बताया है 24 अप्रैल को ही होता है, अभी दोबारा ऐसे आ गया है। तो ऐसे कुछ दिवस ही आपको याद करने हैं। तो अप्रैल 2 को वर्ल्ड ऑटिज्म अवेयरनेस डे यानी विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस है। ऐसे अप्रैल 7 को विश्व स्वास्थ्य दिवस है, फिर 17 को विश्व हीमोफिलिया दिवस, और इस तरह ये आगे के दिन चल रहे हैं। इसमें 2-3 दिवस बहुत इंपॉर्टेंट हैं। एक तो पृथ्वी दिवस आपको याद कर लेना है, मलेरिया दिवस तो बहुत जरूरी है, विश्व विरासत दिवस बहुत जरूरी है, विश्व ऑटिज्म अवेयरनेस दिवस बहुत जरूरी है, और स्वास्थ्य दिवस तो हमको मालूम ही है अप्रैल 7। तो ऐसा ये बहुत इंपॉर्टेंट डेज हैं, इनको आपको ध्यान में कर लेना है। आगे बढ़ें तो आज के दिन के अगर इतिहास पे हम लोग नजर डालेंगे तो देखिए इतिहास में काफी घटनाएं हुई, लेकिन हमारे एग्जाम की दृष्टि से अगर हम देखें तो तीन बातें हमको बहुत जरूरी याद रखनी है। एक तो आज ही के दिन यानी 25 अगस्त 1609 को जो हमारे गैलीलियो थे, गैलीलियो एक वैज्ञानिक थे, तो इन्होंने अपनी पहली दूरबीन को आज के दिन ही प्रदर्शित किया था। ये एक महत्वपूर्ण न्यूज हो जाती है हिस्ट्री के हिसाब से 25 अगस्त की। दूसरा एक इंपॉर्टेंट न्यूज और भी है कि 1990 में आज ही के दिन जो हमारी संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद है, यानी जो हमारी यूएनएससी है, यानी सिक्योरिटी काउंसिल है यूएनएससी की, जिसमें 5 देश शामिल हैं, तो संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद ने 1990 में आज ही के दिन जो इराक देश है उसके विरुद्ध सैनिक कार्रवाई की अनुमति दी थी। तो ये भी एक महत्वपूर्ण न्यूज है हिस्ट्री की जो 25 अगस्त से संबंधित है। इसमें से भी आपको पहली न्यूज तो आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट ध्यान रखनी है कि गैलीलियो ने अपनी पहली दूरबीन का प्रदर्शन कब किया था, 1609 में किया था। इसके बाद देखिए एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है 2012 की, ठीक है। देखिए बाहरी अंतरिक्ष का मतलब पहले समझिए, उसके बाद मैं कुछ समझाऊंगा आपको। जैसे अपना सौरमंडल जो है ना, अपना सौरमंडल, इस सौरमंडल में एक सूर्य है और बाकी बहुत सारे ग्रह हमको मिलते हैं। इस सौरमंडल से बाहर का जितना भी बाहर है वो सब कुछ है बाहरी अंतरिक्ष, ठीक है ना। तो बाहरी अंतरिक्ष में पहला जो अंतरिक्ष यान पहुंचा था वो 25 अगस्त 2012 को ही पहुंचा था, ठीक है। वॉयजर नाम सुना है क्या आपने? वॉयजर, वॉयजर, ठीक है। तो ये नासा एक संस्था है अमेरिका की, हम सभी को मालूम है नासा, जैसे अपने देश में इसरो है ऐसे नासा में अमेरिका में नासा है। तो नासा का एक यान था वॉयजर, ठीक है। वॉयजर को ही हमने भेजा था। तो वॉयजर यान ही पहला वो यान है जो बाहरी अंतरिक्ष में पहुंचा था और उसकी तारीख थी 25 अगस्त 2012। वॉयजर में हमने कई तरह के सेंसर लगाए हैं, कई तरह के हमने इसमें सिस्टम लगाए हैं जो बाहरी अंतरिक्ष के कुछ फोटोग्राफ्स, वहां के कुछ सेंसेस, वहां के ऊर्जा से संबंधित आंकड़े और वहां के कई तरह के आंकड़े साइंटिस्ट को यानी वैज्ञानिकों को भेजता रहता है और आज भी भेज रहा है। तो ऐसी श्रेणी में हमने वाइजर भेजा है जो काफी दूर इस समय निकल गया है और पूरे अंतरिक्ष के जहां हम लोग नहीं पहुंच सकते वहां पर पहुंचकर ये वाइजर हमको वहां से सारे डेटा, वहां सारे कंटेंट हमको पहुंचा रहा है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट था, ये आपको ध्यान रखना है हिस्ट्री के बारे में। 25 अगस्त की हिस्ट्री है। गैलीलियो की दूरबीन पहली बार कब हुई प्रदर्शित? 1609 में हुई। और बाहरी अंतरिक्ष में पहला अंतरिक्ष यान कब पहुंचा? तो 2012 25 को पहुंचा था। नाम था उसका वॉयजर, ध्यान रखना है। नासा ने उसको भेजा था बाहरी अंतरिक्ष में।
आगे चलते हैं, आगे कुछ बात कर लेते हैं विज्ञान के कुछ फैक्ट्स की। विज्ञान यानी साइंस हमारे एग्जाम्स में धीरे धीरे अपनी परसेंटेज बढ़ा रहा है। पहले साइंस के क्वेश्चन इतने नहीं थे मुख्यता से, लेकिन अब साइंस के क्वेश्चन बहुत मुख्यता से पूछे जा रहे हैं, तो इसको भी आपको ध्यान में कर लेना है। कुछ पॉइंट्स यहाँ पे आपको देखने हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है, हमारे एग्जाम में रहते हैं जनरली। सबसे पहला कार्बन डेटिंग विधि। ये कार्बन डेटिंग विधि बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारे बॉडी में या जितने भी ऑर्गेनिक मटेरियल हैं, जितने भी जो कार्बनिक पदार्थ हैं, उन सभी में कार्बन का एक प्रतिरूप होता है जिसका नाम होता है C14। और ये C14 हमारी मृत्यु के बाद हमेशा घटता रहता है और एक निश्चित दर से घटता है, ठीक है। तो वैज्ञानिक क्या करते हैं, इसके घटने की दर, इसकी उपस्थिति के बाद जो फॉसिल्स मिलते हैं यानी जो लाशें मिलती हैं या पुराने जो अवशेष मिलते हैं, उसमें C14 की उपस्थिति से वो उसकी आयु का पता लगा लेते हैं, ठीक है ना। तो इस विधि को ही हम लोग कहते हैं कार्बन डेटिंग विधि। अगर आपसे पूछे कि कार्बन डेटिंग विधि क्या करती है, तो जीवाश्मों की आयु निर्धारित करती है कि वो कितने पुराने हैं या कितने पुराने साल से वहां पे रखे हुए हैं। दूसरा जो पॉइंट है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, अत्यधिक शराब का सेवन करने से कौन सा अंग विशेष रूप से प्रभावित होता है? तो ध्यान रखिए, बताता हूं मैं आपको, यकृत होता है, ये लिवर होता है जो सबसे अधिक रूप से प्रभावित होता है। ध्यान रखिए, जितना भी अल्कोहल यानी जितना भी शराब का सेवन हम करते हैं, ये सारी शराब यानी सारा अल्कोहल जो है ये यकृत एब्जॉर्ब कर लेता है, अवशोषित कर लेता है, और अवशोषित करने के बाद सबसे पहले और सबसे अधिक जो प्रभावित होता है वो यकृत ही होता है। ये आपको एक बात ध्यान रखनी है। तीसरा पॉइंट, शरीर में रक्त बैंक का काम कौन सा अंग करता है? तो ये अपना स्प्लिन है, यानी जो अपनी प्लीहा होती है, प्लीहा ये काम करती है, स्प्लिन ये काम करती है, ये आपको ध्यान में करना है। स्प्लिन यानी प्लीहा हमारी बॉडी में ब्लड बैंक का काम करती है और सारा जो ब्लड है वो निष्क्रिय भी यहीं पर जाकर होता है, प्लीहा इसको बोलते हैं हिंदी में। इसी प्रकार अगर हम हरे पौधों की बात करें तो हरे पौधों में प्रकाश संश्लेषण की इकाई क्या कहलाती है? तो आपको ध्यान रखना है क्वांटासोम इसका नाम है, जो प्रकाश संश्लेषण काम करती है। इसके बाद अगर पॉइंट करें, अगले बात की करें तो शरीर में रक्त में सफेद कोशिकाओं का मुख्य कार्य क्या होता है? देखिए, हमारे ब्लड में तीन तरह की कोशिकाएं मुख्यतः होती हैं जिनको हम जानते हैं आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और तीसरी होती है प्लेटलेट्स, ठीक है ना, प्लेटलेट्स, इनको हम जानते हैं। इसी में से आरबीसी की जगह डब्ल्यूबीसी काम पूछा गया है। देखिए आरबीसी काम तो वही हमने पता ही है कि आरबीसी में अपना हीमोग्लोबिन होता है, तो ये अपने रक्त के संचार में काम आता है, यानी पूरी बॉडी में जो रक्त का संचार होता है उसमें काम में करता है। जो ऑक्सीजन का संचार हो रहा है, जो पूरा ट्रांसपोर्ट हो रहा है, उसमें आरबीसी काम में आती है। डब्ल्यूबीसी क्या करती है? डब्ल्यूबीसी हमारी बॉडी को बीमारियों से बचाती है, यानी हमारे प्रतिरक्षा तंत्र को मजबूत करती है, उसको मजबूत करने में काम करती है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है कि व्हाइट ब्लड सेल यानी सफेद कोशिकाएं क्या करती हैं, हमारे शरीर को बीमारियों से बचाती हैं या फिर प्रतिरक्षा यानी इम्यून सिस्टम को अच्छा करने का काम करती हैं।
आगे बात करें तो मछली के हृदय में, देखिए ये क्वेश्चन कई बार आपके एग्जाम में बन चुका है, कई एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि मछली के हृदय में कितने प्रकोष्ठ होते हैं, कितने चैम्बर होते हैं। ध्यान रखिए 2 चैम्बर होते हैं, यानी 2 इसके प्रकोष्ठ होते हैं, ये आपको ध्यान में करनी है। देखिए अगला जो प्रश्न है ये थोड़ा सा कंफ्यूज आपको करेगा। ये क्वेश्चन है मानव शरीर में रक्त से अवांछनीय पदार्थों को पृथक करने का कार्य कौन सा अंग करता है? तो इसका आंसर है देखिए किडनी, वृक्क, ठीक, गुर्दा। अब यहां पे एक बात समझिए, अगर आपसे पूछेगा रक्त का शुद्धिकरण कौन करता है, यानी रक्त को शुद्ध कौन करता है, तो ध्यान रखिए हमेशा आपका पहला उत्तर होगा फेफड़ा, यानी हमारे लंग्स, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। रक्त के शुद्धिकरण से यहां पे मतलब है ऑक्सीजन और CO2 से, यानी हमारे रक्त में ऑक्सीजन को मिलाना और CO2 को उसमें से निकालना, यह काम करता है फेफड़ा, और इसी को हम लोग कहते हैं रक्त का शुद्धिकरण, यानी प्यूरिफिकेशन ऑफ the blood, ठीक है। अब अगर आपसे अवांछनीय पदार्थ पूछता है, यानी इररिलेवेंट मैटर्स पूछता है, तो फिर आपका आंसर क्या हो जाएगा? किडनी, जो हमारे रक्त को प्यूरिफाई करता है लेकिन अवांछनीय पदार्थों को बाहर निकालकर। तो ये दोनों भाषाएं आपको ध्यान रखनी है। अगर पूछेगा रक्त का शुद्धिकरण कौन करता है तो उसका आंसर होगा फेफड़ा। अगर पूछेगा अवांछनीय पदार्थों को पृथक कौन करता है तो आंसर हो जाएगा वृक्क या गुर्दा या फिर किडनी। अगला आसान सा क्वेश्चन है, हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, डायनेमो का क्या कार्य होता है? तो ये एक डिवाइस है, एक यंत्र है जो यांत्रिक ऊर्जा यानी मैकेनिकल पावर को चेंज कर देता है विद्युत ऊर्जा में, यानी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में चेंज कर देता है। ये आपको ध्यान रखना है, मैकेनिकल टू इलेक्ट्रिकल, यानी अपना यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में ये बदल देता है, तो ऐसा आपको ध्यान में करना है। देखिए अगला जो क्वेश्चन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पिच ब्लेंडी है ना, पिच ब्लेंड या पिच ब्लेंडी दो शब्द मिलते हैं हिंदी में। पिच ब्लेंड इसकी स्पेलिंग आपको देखने को मिलेगी यहाँ पे। तो पिच ब्लेंड से कौन सा रेडियो एक्टिव तत्व प्राप्त किया गया था, ये ध्यान रखिए, रेडियम इसका नाम था, बहुत इंपॉर्टेंट है। मैडम क्यूरी का नाम आपने सुना होगा, तो मैडम क्यूरी ने अपनी पूरी लाइफ लगा दी थी, पूरी लाइफ उन्होंने अपने प्रयोग किए थे और उन प्रयोगों के बाद पिच ब्लेंड से उनको रेडियम तत्व की प्राप्ति हुई थी। ये रेडियम वही है जो रात में चमकता है, हम लोग देखा होगा बच्चों की घड़ी में लगा होता है, चमकता है। इस रेडियम का प्रयोग कई बार हम लोग स्ट्रीट लाइट्स पर सिग्नल्स के रूप में करते हैं ताकि रात में जो दूर से आ रहे हैं उनको दिखाई दे सिग्नल। तो ऐसा ये रेडियम होता है, रेडियो एक्टिव होता है पिच ब्लेंड, इसलिए रेडियम भी रेडियो एक्टिव होता है। तो जब भी आपसे पूछेगा पिच ब्लेंड से कौन सा प्राप्त किया गया, तो हमारा वहां पे उत्तर होगा रेडियम। ये आपको कुछ पॉइंट साइंस के ध्यान में रखने हैं। तो इस तरह ये कुछ पॉइंट्स हमने देखे, कुछ क्वेश्चन पे नजर डाल लेते हैं जो हमने आज पढ़ा है, वहां से कौन कौन से क्वेश्चन हमारे एग्जाम में बन सकते हैं, एक बार रिवाइज कर लेते हैं क्वेश्चन के फॉर्म में। तो देखिए पहला क्वेश्चन ये है जो हमने अभी पढ़ा कि अंतर्राष्ट्रीय जलवायु परिवर्तन सम्मेलन कहाँ हुआ था। तो यहीं पे एक क्वेश्चन और ध्यान दिला दूं, अंतर्राष्ट्रीय जलवायु परिवर्तन सम्मेलन किसने किया था ये जरा मुझे बताइए। तो ये अपना संस्थान था आर्यभट्ट संस्थान, है ना, आर्यभट्ट संस्थान जो था उसने ये सम्मेलन किया था और कहाँ हुआ था, तो नैनीताल में ये हुआ था, ये आपको ध्यान में रखना है।
अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ें तो हेडक्वार्टर पूछा है यहाँ पर, where is the headquarter of the CDAC। CDAC हमने पढ़ा था, सीडैक ने माई IAF application बनाने में अपना एयरफोर्स का साथ दिया था, वायुसेना का साथ दिया था। तो सीडैक का मुख्यालय हमने पढ़ा था, तो पुणे में ये मुख्यालय है, ये आपको ध्यान में रखना है, पुणे में इसका मुख्यालय, पुणे महाराष्ट्र में। अगला क्वेश्चन, तो ये जितेंद्र सिंह द्वारा कैंसर पर विमोचित पुस्तक का नाम लिखिए। देखिए अभी हमने पढ़ा कि कैंसर पर कौन सी पुस्तक उन्होंने विमोचित की थी, तो नाम उसका देखिए ध्यान करिए, कैंसर ऑफ वार्म होल नाम था या कैंसर गैस नाम था। तो गैस्ट्रिक कैंसर, जैसा कि मैंने यहां लिखा हुआ है गैस्ट्रिक कैंसर, ये उस पुस्तक का नाम था। और मुझे बताइए उसका राइटर का नाम क्या था, किसने ये पुस्तक लिखी थी? तो हमने नाम पढ़ा था राइटर का, अशोक के वैद्य, है ना, अशोक के वैद्य उनका नाम था जिन्होंने पुस्तक लिखी है। और इसका विमोचन किसने किया था? तो जितेंद्र सिंह ने किया था विमोचन। ये आपको बात ध्यान में रखनी है। एक पुस्तक हमने और पढ़ी थी चेतन भगत की, जिसका नाम था एन अरेंज्ड मर्डर, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला आसान सवाल, माई IAF application को किसने लॉन्च किया है, किसने इसको बनाया है? तो ध्यान रखिए भारतीय वायुसेना, ठीक है, भारतीय वायुसेना ने इसको लॉन्च किया है। अब देखिए यहां पर किसने बनाया और किसने लॉन्च किया लिखा हुआ है, लेकिन आपको ध्यान रखना है लॉन्च करने वाला कौन था, भारतीय वायुसेना, और इसको बनाने में हेल्प किसने की थी, सीडेक ने इसमें हेल्प की थी। ये आपको ध्यान में करना है, सीडेक ने इसमें हेल्प की थी, सीडेक, माफ कीजिए, सीडेक ने इसमें हेल्प की थी। तो ये आपको ध्यान में रखनी है बात कि इसको लॉन्च किया था इंडियन एयरफोर्स ने और इसको बनाया है सीडेक ने। ये आपको ये दो बातें ध्यान में यहां से रखनी है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला जो प्रश्न है वो है, निम्न में से कौन सी दो कंपनियों ने अपने व्यापार को एक साथ मिला दिया है? तो अभी हमने पढ़ा था ICICI Lombard और भारती एक्सा, इन दोनों ने ही अपने व्यापार को मिला दिया है और दोनों मिलाने के बाद भारत की तीसरी सबसे बड़ी जो जनरल इंश्योरेंस कंपनी है वो बन गई है। <clears throat> इसके बाद अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो अगला प्रश्न आसान प्रश्न है, कैमरून व्हाइट किस देश से संबंधित हैं? तो हमने अभी पढ़ा ऑस्ट्रेलिया से संबंधित हैं और क्रिकेट से संन्यास लिया है इन्होंने, क्रिकेट के सभी प्रारूपों से इन्होंने संन्यास ले लिया है, तो इसीलिए ये इस समय न्यूज में थे, हमको ये बात ध्यान रखनी है। अगर आगे बात करें तो विश्व हीमोफीलिया दिवस हमने पढ़ा 17 अप्रैल को मनाया जाता है। रक्त से संबंधित एक रोग है जिसके काफी मरीज, बहुत सारे मरीज भारत में देखने को मिलते हैं, तो उससे अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए हम लोग दिवस मनाते हैं, जागरूकता के लिए मनाते हैं। 17 अप्रैल विश्व हीमोफीलिया दिवस, ये आपको ध्यान में रखना है। एक देश हमने पढ़ा था उज्बेकिस्तान, तो उज्बेकिस्तान के बारे में प्रश्न है ये, उज्बेकिस्तान की राजधानी क्या है? तो ताशकंद राजधानी है। ये ताशकंद पे अभी देखिए बहुत न्यूज में था, बीच में इसके ऊपर एक मूवी बनी थी the Tashkent file, जिसमें हमारे लाल बहादुर शास्त्री के ऊपर ये मूवी बनी थी, तो वहीं से ये ताशकंद है। तो ध्यान रखिए उज्बेकिस्तान की राजधानी है ताशकंद, ये आपसे एग्जाम में पूछ सकता है, तो ध्यान में रखेंगे उज्बेकिस्तान की राजधानी जो है वो क्या है, ताशकंद है। तो ये इस तरह से पूरे सारे हमने क्वेश्चन देखे अगस्त के। तो अगली क्लास में हम लोग आगे क्वेश्चन देखेंगे। इस क्लास में अगस्त के हमने क्वेश्चन देखे। सभी को जय हिंद, धन्यवाद।